दोस्तों एक कहावात है कि अगर तुम घर पर रहे कर कुछ उखाड़ नहीं पारे हो तो घर छोड़ दो और इसी सोच के साथ मैं अपना बोरिया बिस्तर लेकर निकल पड़ता हूं घर को बाइबाइ बोल कर और अपने बॉस होस्टल पहुंच कर मेरी मुलकात इन प्यारे-प्यारे खरगोश से होती है फिर मैं अपने ओपिस पहुंचता हूँ जहां पहुंचने के बाद मुझे पता चलता है कि जो हम पहले काम कर रहे थे तरीका बिल्कुल बदल चुका है और बिल्कुल नए तरीके से काम शिखना होगा जो कि मेरे लिए सबसे बड़ी चलेंजिंग साबित हो रही है लेकिन जो होगा देखा जाएगा हमारी गुरूप मिटिंग खतम होते ही हम अपने मेंटर के साथ यानि प्रसम सर के साथ निकल पड़ते हैं बाहर टैलने या यूँ कहलो कमर सिधा करने लेकिन गर्मी के परकौप से हम आधी दूर से वापिस आ जाते हैं और अच्छे लड़कों के माफिक अपनी स्लीपर उतारते हैं और अंदर एंटरी करते हैं और आज कल सहर वाले जिससे सबसे अधिक प्यार करते हैं ओ यह है चम चमाती AC जिसके परभाव में आते ही मैं भूल जाता हूँ कि गर्मी के दिन चल रहे हैं एंड यहां पे सब AC का मज़ा लेते हुए अपने अपने काम में मगन है तब ही मेरी नजर दिवाल पे पड़ती है जिसे देखकर मैं मुझे मेरी खुद के बरबाद किया हुआ दिन याद आ जाता है और इस इक साथ मिराज का मिनी ब्लोगें पे समाप्त होता है राधे राधे